पिछले वीडियो में हमने स्नातक प्रथम वर्ष के जो विद्यार्थी हैं, उन विद्यार्थियों की जो प्रसिद्ध पुस्तक विज्ञान के मूल आधार, उसके अंतर्गत राजनीतिक दलों का जो टॉपिक था, राजनीतिक दल क्या होते हैं, राजनीतिक दलों के प्रमुख तत्व कौन से हैं, राजनीतिक दलों के क्या प्रमुख कार्य हैं, इन सब बिंदुओं के बारे में डिस्कस किया था। उसी क्रम में आज के हमारे इस वीडियो में हमें प्रेशर ग्रुप्स यानी दबाव समूह है क्या होते हैं, दबाव समूहों के बारे में आज के हमारे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। देखिए, यदि हम सिंपल सी परिभाषा यदि जानने का प्रयास करें दबाव समूहों की, तो दबाव समूह है सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने के लिए बनाए गए एक प्रकार के निजी संगठन होते हैं जो स्वयं चुनाव में भाग नहीं लेते, लेकिन सरकार की जो नीतियाँ बनती हैं उनको प्रभावित करने के लिए वे अनेक प्रकार के प्रदर्शन, अनेक प्रकार के लॉबिंग, अनेक प्रकार के आंकड़े प्रदर्शित करना, अपने पक्ष में नीतियाँ बनाने के लिए धरने प्रदर्शन, हड़ताल, इस प्रकार के साधनों को अपनाते हैं। उन निजी समूहों को, निजी संगठनों को हम दबाव समूहों की संज्ञा देते हैं। दबाव समूह है जो है वो विशेष हितों के साथ जुड़े हुए ऐसे शक्ति संगठन होते हैं जो अपने सदस्यों के हितों की रक्षा के लिए सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने की चेष्टा करते हैं। दबाव समूहों को विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से परिभाषित किया है। जैसे यदि हम बात करें ओडिगार्ड की, तो ओडिगार्ड ने कहा है कि दबाव समूह है ऐसे लोगों का औपचारिक संगठन है जिसके एक या अधिक सामान्य उद्देश्य या स्वार्थ हो सकते हैं और जो घटनाओं के क्रम को विशेष रूप से सार्वजनिक नीतियों के निर्माण और प्रशासनिक कार्यों को इसलिए प्रभावित करने का प्रयत्न करते हैं कि वे अपने हितों की रक्षा एवं वृद्धि कर सकें। तो इस परिभाषा में भी हमें यही देखने को मिलता है कि सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने के लिए और अपने पक्ष में नीतियों को बनाने के लिए, अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए जो निजी संगठन समूह बनाए जाते हैं वो एक प्रकार से दबाव समूह कहलाते हैं। ठीक इसी प्रकार यदि हम माइनर विनर की बात करें तो माइनर विनर ने भी कहा है कि जो दबाव समूह हैं वो शासन के ढांचे के बाहर स्वैच्छिक रूप से संगठित ऐसे समूहों से होता है जो प्रशासनिक अधिकारियों की नामजदगी और नियुक्ति, विधि निर्माण और सार्वजनिक नीतियों के क्रियान्वयन को प्रभावित करने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। प्रोफेसर मदन गोपाल गुप्ता की यदि बात करें तो वो भी कहते हैं कि दबाव समूह है जो हैं वो वास्तव में एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा सामान्य हित वाले व्यक्ति सार्वजनिक मामलों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं और इस अर्थ में ऐसा कोई भी सामाजिक समूह है जो प्रशासकीय और विधायी दोनों ही प्रकार के निर्णयकर्ताओं को सरकार पर प्रत्यक्ष नियंत्रण प्राप्त करने की चेष्टा किए बिना ही प्रभावित करना चाहता है, वो दबाव समूह कहलाता है।
सीधे सीधे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि ये जो दबाव समूह होते हैं, इनका जो उद्देश्य है वो सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करना इनका उद्देश्य होता है और इन सार्वजनिक नीतियों को प्रभावित करने के लिए बनाए गए एक प्रकार से गैर सरकारी समूह होते हैं। उदाहरण के लिए औद्योगिक, व्यवसायी, वाणिज्यिक, श्रमिक और अन्य वर्गों के समूह हैं, वो विधि निर्माण और जो प्रशासनिक कार्य हैं उनको प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, जिनसे कि वे अपने हितों में कानून बनवा सकें, अपने हितों को हानि पहुँचाने वाले विधेयकों को वापस लेने के लिए या उनमें आवश्यक परिवर्तन करवाने के लिए प्रयत्न कर सकें तथा प्रशासनिक कार्यों को वो प्रभावित कर सकें। इस प्रकार दबाव समूह अपने सदस्यों के आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और विशेषतया उनके आर्थिक और व्यवसायिक जो हित होते हैं उनकी रक्षा और वृद्धि में संलग्न रहते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि विभिन्न जो व्यापारी हैं या जो भी दूसरे जो संगठन हैं वो अपने हितों के अनुरूप या अपने हितों को लाभ पहुँचाने के लिए, अपने निजी स्वार्थों को लाभ पहुँचाने के लिए एक प्रकार से इनका निर्माण करते हैं। इस प्रकार का कोई भी विधेयक जो मान लीजिए उनको नुकसान पहुंचाता है या उनके हितों के अनुकूल नहीं है तो इसको वो वापस करा सकें। इस प्रकार से वो सरकार के ऊपर दबाव या प्रेशर बनाने का कार्य करते हैं। दबाव समूहों के यदि लक्षणों की हम बात करें तो अनेक प्रकार के लक्षण दबाव समूहों में पाए जाते हैं। जैसे पहले यदि उद्देश्य की बात करें तो हित उद्देश्य के लिए बनाए जाते हैं और जब इनके जो उद्देश्य हैं वो प्राप्त हो जाते हैं तो वे भंग हो जाते हैं, या यूँ कहें तो इनके उद्देश्य हैं वो व्यापक नहीं होते, सीमित उद्देश्य होते हैं। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है वो है औपचारिक या अनौपचारिक रूप में संगठित। यदि हम दबाव समूह के लिए राजनीतिक दल के समान औपचारिक रूप में संगठित होना आवश्यक नहीं है, ये अर्ध औपचारिक रूप में संगठित हो सकते हैं या पूर्णतः अनौपचारिक संगठन भी हो सकते हैं, जिन्हें सामान्य व्यक्ति असंगठित कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि बात करें तो वर्तमान समय में भारत में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस एक औपचारिक रूप में संगठित दबाव समूह है और जाति एक बहुत अधिक शक्तिशाली लेकिन अनौपचारिक दबाव समूह है। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है वो है सीमित एवं परस्पर व्याप परस्पर व्यापी सदस्यता। दबाव समूहों का सामान्यतया वर्गीय हितों से संबंध होता है और स्वाभाविक रूप से इनकी सदस्यता है वो सीमित ही होती है। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस INTUC की बात करें तो इसकी सदस्यता मात्र श्रमिक वर्ग को और वाणिज्यिक मंडल की सदस्यता मात्र व्यापारिक वर्ग को ही प्राप्त हो सकती है या रहती है। दबाव समूह की जो सदस्यता है वो व्यापक भी होती है एक व्यक्ति एक ही समय में अनेक दबाव समूहों का सदस्य हो सकता है। उदाहरण के लिए वह जातिगत समूहों, उपभोक्ता समूहों, मोहल्ला संघ, शिक्षक संघ, श्रमिक संघ, इनका सदस्य भी हो सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि इनकी जो सदस्यता है वो सीमित भी हो सकती है और परस्पर व्यापी सदस्यता भी इनकी हो सकती है। एक व्यक्ति है वो एक साथ अनेक दबाव समूहों का सदस्य हो सकता है। संवैधानिक और असंवैधानिक साधनों का प्रयोग। <clears throat> ये जो दबाव समूह होते हैं ये अपने करना इनका मुख्य लक्ष्य होता है और इसके लिए ये आवश्यकता के अनुरूप जो भी इनको उचित और अनुचित संवैधानिक या असंवैधानिक साधन अपनाने पड़ते हैं वो ये अपनाते हैं। तो कहने का अर्थ यह है कि दोनों ही प्रकार के साधनों को दबाव समूह अपनाने में किसी प्रकार का कोई संकोच नहीं करते। राजनीति और प्रशासन में इनकी परोक्ष भूमिका होती है। दबाव समूहों का शासन पर अधिकार स्थापित करने का कोई लक्ष्य नहीं होता, इसलिए वे राजनीति और प्रशासन में प्रत्यक्ष भूमिका नहीं निभाते। कहने का अर्थ यह है कि ये चुनाव नहीं लड़ते, चुनाव में प्रत्यक्ष खड़े नहीं होते। इस आधार पर कई बार ये समूह अपने आप को गैर राजनीतिक या गैर सरकारी संगठन कहते हैं, लेकिन वस्तुतः दबाव समूह राजनीति और प्रशासन से अलग नहीं होते। वे पर्दे के पीछे रहकर राजनीति, राजनीतिक निर्णयों, प्रशासनिक कार्यों को प्रभावित करने की निरंतर चेष्टा रखते हैं। ये समूह चुनाव नहीं लड़ते और न ही चुनाव में अपने औपचारिक रूप से उम्मीदवार खड़ा करते हैं, लेकिन वे दलों के द्वारा चुनाव में उम्मीदवारों के नामांकन को प्रभावित करते हैं। अपने हितों के समर्थक उम्मीदवारों को धनराशि देकर, अन्य प्रकार से सहयोग देकर वे उनको विधायक बनाना चाहते हैं, सांसद बनाना चाहते हैं, ताकि वो संसद और विधानमंडलों में पहुंचकर उनके हितों के अनुरूप नीतियाँ बना सकें। वे शासन से बाहर रहकर प्रशासनिक अधिकारियों के निर्णयों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। अपने हितों की रक्षा के लिए कभी तो उनके द्वारा निश्चित राजनीतिक वफादारी और कभी अस्थिर राजनीतिक वफादारियों का आश्रय लिया जाता है। इस प्रकार दबाव समूह जो हैं वो राजनीतिक और गैर राजनीतिक इन दोनों स्थितियों के मध्य स्थित होते हैं। हैरी एक्स्टीन जो प्रसिद्ध विद्वान हैं, उन्होंने कहा है कि दबाव समूहों की राजनीतिक गतिविधियों के आधार पर उनका रूप पूर्णतया अराजनीतिकृत समूह से कम तथा पूर्णतया राजनीतिकृत समूह से अधिक होता है। यह स्थिति वस्तुतः राजनीतिक और अराजनीतिक स्तरों के बीच की गतिविधियों की होती है। प्रोफेसर जेसी जोरी ने भी कहा है कि दबाव समूह हैं वो राजनीति के साथ लुका छिपी का खेल खेलते हैं, वे राजनीति में ही भी हैं और दबाव समूह की स्थिति की बात मात्र सैद्धांतिक और सतही स्थिति ही है। व्यवहार में दबाव समूह है वो राजनीतिक क्रिया अभिमुखी ही होते हैं। दबाव समूह बिना उत्तरदायित्व वहन किए सत्ता के संघर्ष और सत्ता के लाभों के लिए सचेष्ट रहते हैं। इस कारण विभिन्न जो आलोचक विद्वान हैं उन्होंने दबाव समूह को अनुत्तरदायी राजनीतिक दल की संज्ञा दी है।
दबाव समूहों का जो कार्यकाल है वो अनिश्चित होता है। दबाव समूह बनते और बिगड़ते रहते हैं, समाप्त होते रहते हैं। ये किसी विशेष हितों की पूर्ति के लिए अस्तित्व में आते हैं और जब इनका विशेष हितों की पूर्ति हो जाती है तो ये स्वाभाविक हो जाते ये स्वाभाविक रूप से समाप्त हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त राजनीतिक समाज की प्रकृति परिवर्तनशील होती है। एक विशेष दबाव समूह को स्थापना के कुछ समय बाद अनुपयोगी समझकर भंग कर दिया जाता है। सर्वव्यापक प्रकृति दबाव समूह सभी प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं में पाए जाते हैं। यहाँ तक कि सर्वाधिकारवादी और स्वेच्छाचारी जो राज व्यवस्थाएँ हैं, उनमें दबाव समूह पाए जाते हैं। इनकी सर्वव्यापकता को स्वीकार करते हुए रॉबर्ट सी बोन कहते हैं कि दबाव समूह सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं में, यहाँ तक कि जो सर्वाधिकारवादी राज्य हैं, उनमें भी पाए जाते हैं। केवल यह तथ्य कि दबाव समूह साम्यवादी राज्यों में भी होते हैं, इनकी सर्वव्यापकता का ही परिणाम है। यदि हम सर्वव्यापकता के बावजूद यह तथ्य कि सर्वाधिकारवादी राज्यों में दबाव समूहों की गतिविधियाँ बहुत सीमित होती हैं और सामान्यतः गुप्त रूप में संपादित होती हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में दबाव समूह खुले रूप से कार्य करते हैं और सामान्यतः उनकी गतिविधियों का जो क्षेत्र है वो व्यापक होता है। दबाव समूहों का स्वरूप किसी देश विशेष की सामाजिक और राजनीतिक विकास की स्थिति के अनुसार परिवर्तित होता रहता है। इनका विकास का एक क्रम होता है। जो जो समाज अविकसित अवस्था से विकसित अवस्था की ओर बढ़ता है त्यों त्यों सामाजिक या जो सांप्रदायिक समूहों की तुलना में जो समुदाय जो समुदायात्मक समूह हैं, अब यदि अंतर है उनकी तो राजनीतिक दल और दबाव समूह दोनों ही सामान्यतया में कहीं कोई उल्लेख नहीं है, जो संविधान और शासन द्वारा स्थापित विभिन्न संस्थाओं के प्रेरक तत्व के रूप में कार्य करते हैं। दोनों ही राजनीतिक प्रक्रिया के सुदृढ़ अंग हैं, जो शासन की नीतियों को प्रभावित करने की एक प्रकार से चेष्टा करते हैं। इस प्रकार राजनीतिक दल और जो दबाव समूह हैं, उनमें कुछ बातें समान हैं, लेकिन जो समानताएँ हैं वो केवल सतही हैं, इनमें भिन्नताएँ हैं वो अधिक हैं। इन भिन्नताओं या जो अंतर है, इनको हम निम्न बिंदुओं के आधार पर स्पष्ट कर सकते हैं। शासन सत्ता के प्रसंग के आधार पर अंतर तो यदि पहला अंतर हम देखें तो इस, इसमें हम ये देखते हैं कि राजनीतिक दल जो हैं वो चुनाव में प्रत्यक्ष भाग लेते हैं, अपना उम्मीदवार खड़ा करते हैं, उसको विजयी बनाने का प्रयास करते हैं।
और सार्वजनिक नीतियों को स्वयं निर्धारित और कार्यान्वित करने का प्रयास करते हैं। लेकिन जो दबाव समूह हैं, वो शासन सत्ता के अंदर प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लेते। वे अपने तो अपने उम्मीदवार खड़ा करते हैं, लेकिन ये जो उम्मीदवार खड़े होते हैं, उनको ये प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से सहयोग करते हैं ताकि वे चुनाव जीतकर विधानमंडलों में जाएँ और उनके अनुकूल या उनके हितों के अनुरूप नीतियों का निर्माण कर सकें। तो पहला जो अंतर है वो ये है कि राजनीतिक दल चुनाव में प्रत्यक्ष भाग लेते हैं, दबाव समूह जो है वो चुनाव में भाग नहीं लेते और न ही अपना कोई प्रतिनिधि या उम्मीदवार चुनाव में खड़ा करते हैं। उद्देश्य और कार्यक्रम के आधार पर अंतर है दोनों में। राजनीतिक दलों का जो संबंध है वो राष्ट्रीय हित की सभी समस्याओं और प्रश्नों से रहता है। स्वाभाविक रूप से उनका बहुत अधिक व्यापक कार्यक्रम होता है, लेकिन दबाव समूह हैं वो एक वर्ग विशेष के प्रतिनिधि होते हैं, वर्ग विशेष का प्रतिनिधित्व करते हैं और उनके द्वारा इन वर्ग विशेष के हितों से संबंधित समस्याओं पर ही मुख्यतः अपना ध्यान है वो केंद्रित किया जाता है। दबाव समूहों का जो कार्यक्रम है वो अपेक्षाकृत सीमित और संकुचित होता है। तो दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण अंतर है राजनीतिक दल और दबाव समूहों में, वो उद्देश्य और कार्यक्रम का है। राजनीतिक दलों का जो उद्देश्य या जो कार्यक्रम वो व्यापक होता है, राष्ट्रहित या पूरे राष्ट्र का जो सभी वर्ग हैं वो उनका एक प्रकार से प्रतिनिधित्व करते हैं। लेकिन दबाव समूह है वो हैं वो एक विशेष जो वर्ग है केवल उसी का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसलिए व्यापकता और सीमितता का जो अंतर है वो इन दोनों में विद्यमान है। स्वरूप संबंधी जो अंतर है वो भी विद्यमान है। विचारधारा और कार्यक्रम की दृष्टि से दबाव समूह है राजनीतिक दलों की तुलना में अधिक संयुक्त और सजातीय समूह है। दबाव समूह उन्हीं व्यक्तियों का समूह होता है जिनके विषय, विशेष विषय या मसले के संबंध में समान हित और समान रुचि होती है। अतः विचारों की यह संगति दबाव समूहों को एकता और सजातीयता प्रदान करती और राजनीतिक दृष्टि से प्रभावी बनाती है। लेकिन राजनीतिक दल व्यापक सामाजिक और राजनीतिक कार्यक्रम पर आधारित होते हैं। उनके उद्देश्य और जो कार्य हैं वो बहुरूपी होते हैं। उनमें उस सीमा तक सजातीयता और एकता की स्थिति नहीं होती जो दबाव समूह में देखी जाती है। तो स्वरूप संबंधी अंतर भी दोनों में विद्यमान है। आकार तथा सदस्यता की दृष्टि से अंतर है। राजनीतिक दलों का जो संगठन है वह बहुत बड़ा होता है। भारत, अमेरिका देशों में करोड़ों जो मतदाताएँ जो हैं उनका समर्थन प्राप्त करने की चेष्टा ये करते हैं, लेकिन दबाव समूह आकार और सदस्यता की दृष्टि से छोटे होते हैं। दृष्टि से इनमें एक महत्वपूर्ण अंतर यह भी है कि दबाव समूहों की जो सदस्यता है वो परस्पर व्यापी होती है। एक व्यक्ति एक ही समय में अनेक जो दबाव समूह हैं उनका सदस्य हो सकता है। उदाहरण के लिए एक व्यक्ति एक साथ जातिगत समूह है, उपभोक्ता संघ, मोहल्ला संघ, श्रमिक संघ, इन सब का सदस्य बन सकता है।
इस प्रकार दबाव समूहों के सदस्यों की अपने समूहों के प्रति भक्ति विभाजित होती है। ये समूह ढीले संगठन होते हैं और सदस्यों की स्वतंत्रता बनती है। इसके विपरीत यदि हम राजनीतिक दलों के संबंध में यदि बात करें तो एक व्यक्ति एक साथ केवल एक ही राजनीतिक दल का सदस्य हो सकता है। राजनीतिक दल सुदृढ़ संगठन होते हैं और दल के प्रति सदस्यों की भक्ति है वो एकाग्र होती है। संगठन संबंधी अंतर दोनों में विद्यमान है। राजनीतिक दल अनिवार्यता औपचारिक रूप से संगठित होते हैं, लेकिन दबाव समूह औपचारिक रूप से संगठित या असंगठित दोनों ही स्थितियों में हो सकते हैं। अनेक बार शक्तिशाली दबाव समूहों भी औपचारिक रूप से असंगठित स्थिति में होते हैं। साधन संबंधी दोनों में अंतर विद्यमान है। राजनीतिक दलों से यह अपेक्षा की जाती है कि वे अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए केवल संवैधानिक साधनों को ही अपनाएँगे, लेकिन दबाव समूह हैं वो अपनी आवश्यकता के अनु, अनुरूप संवैधानिक, असंवैधानिक सभी प्रकार के जो साधन हैं वो उनको अपना सकते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा है कि राजनीतिक दल और दबाव समूहों में जो समानता है वो केवल सतही है, पर्याप्त अंतर विद्यमान है, साधन संबंधी अंतर दोनों में विद्यमान है। एक है वो संवैधानिक साधनों को अपनाता है, राजनीतिक दल है वो, जबकि दबाव समूह है वो गैर संवैधानिक साधनों को अपनाता है। आकार के संबंध में, सदस्यता के संबंध में अंतर है। एक व्यक्ति एक साथ अनेक प्रकार के दबाव समूह का सदस्य हो सकता है, लेकिन एक व्यक्ति एक साथ केवल एक ही राजनीतिक दल का सदस्य हो सकता है। संगठन संबंधी भी अंतर विद्यमान है। औपचारिक जो संगठन है वो अनिवार्य रूप से राजनीतिक दलों में पाया जाता है, जबकि दबाव समूह औपचारिक अनौपचारिक दोनों प्रकार के हो सकते हैं। राजनीतिक दल चुनाव में अपने प्रत्यक्ष रूप से प्रत्याशी खड़े करते हैं, उम्मीदवार खड़े करते हैं, भाग लेते हैं, लेकिन दबाव समूह हैं वो इसमें भाग नहीं लेते। इस प्रकार आज के हमारे इस वीडियो में हमने राजनीतिक दल और दबाव समूह के बारे में डिस्कस किया है। आगे के वीडियो हैं वो इसी क्रम में जारी रहेंगे। धन्यवाद।